आज मैं जिनवू के पावर्स के बारे में बताऊंगा। सो एज यूजुअल जिनवू के पास इमेंस स्ट्रेंथ तो है ही, सब सुपर हीरो के पास इमेंस स्ट्रेंथ तो होता ही है, लेकिन जिनवू का जो इमेंस स्ट्रेंथ है वो अलग ही लेवल पे है। लिटरली ये बंदा एक टाइम पे सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट हंटर एंड्रे थॉमस को अपने खाली हाथ से पेल दिया था। एंड्रे थॉमस को छोड़ो, जिनवू राकेन को चार मुक्के में एकदम से खत्म कर दिया था। अब इमेंस स्ट्रेंथ के अलावा जिनवू के पास स्पीड और ड्यूरेबिलिटी भी नेक्स्ट लेवल होगी ही। ये भी सब सुपर हीरो के पास होता है। स्पीड तो भैया इसकी इतनी फास्ट है कि ये antares तक के अटैक को डॉज कर गया था, जिसको कई मोनार्क्स देख तक नहीं पाएंगे। वहीं ड्यूरेबिलिटी भी इसकी नेक्स्ट लेवल है, मतलब समय के साथ अपना जिनवू इतना स्ट्रॉन्ग हो गया था कि इसको नॉर्मल हंटर्स या फिर कुछ मॉन्स्टर्स तो चोट पहुंचा ही नहीं सकते, मोनार्क्स को ही उतरना पड़ेगा, तभी जिनवू को खरोच भी लगेगी। इनफैक्ट ना तो जिनवू पॉइजन हो पाता है, ना ही अल्कोहल का इस पे कुछ असर होता है और ना ही कुछ टॉक्सिक सब्सटेंस इसके सिस्टम में जाएगा तो वो सर्वाइव करेगा। अपने आप जिनवू डिटॉक्सिफाई हो जाता है। जिनवू बॉडी पार्ट्स तक को रिजनरेट कर सकता है, बहुत ही फास्ट फास्ट हील कर सकता है, स्पेशली जब वह सो रहा हो। इसके अलावा शैडो मोनार्क की पूर्ण ताकत ले लेने के बाद जिनवू एज करना भी बंद कर दिया। मजाक नहीं कर रहा, जिनवू को लिटरली टाइम टू टाइम अपना अपीयरेंस चेंज करना पड़ता है ताकि उसके आसपास के लोगों को ऐसा लगे कि हाँ भैया ये भी एज कर रहा है, एक्चुअल में एज करता नहीं है। इन सब के अलावा जिनवू ना सिर्फ मास्टर कॉम्बेटेंट है बल्कि वो बहुत ही इंटेलिजेंट भी है। तुम्हें क्या लगा वो इंटेलिजेंस वाला जो स्टैट है वो सिर्फ शो ऑफ के लिए है? नहीं नहीं, इससे जिनवू बहुत स्मार्ट हो गया है। लिटरली अपने फाइट से पहले एकदम मस्त मस्त टैक्टिक्स बनाता है, तभी तो वो antares को हरा पाया था। याद रखना इस बात को। अब अगर कुछ और एक्स्ट्रा पावर्स की बात की जाए तो जिनवू के पास स्टेल्थ है। स्टेल्थ बोले तो एनवायरनमेंट में छुप के अपने आप को कैमोफ्लाज कर सकता है और दूसरों की बातें सुन सकता है, लेकिन जिनवू को देख भी नहीं पाओगे, लिटरली इनविजिबल हो जाता है। यूजुअली इस तरह की एबिलिटी असियसन टाइप ऑफ हंटर्स के पास होती है। Then आता है ब्लडलेस, जिससे वो अपने ओपोनेंट्स को मैजिकली डरा के उन्हें सबमिशन करवा सकता है। Then quick silver बोले तो 30% increase in speed. Then mutilation, मतलब अपने ओपोनेंट्स को डैगर से चीर फाड़ देना। और ऐसे ही वॉर पावर्स भी हैं, लेकिन इन सबसे बढ़िया स्किल मुझे लगती है रूलर्स अथॉरिटी। यहाँ बेसिकली जिनवू वो टेलीकिनेसिस की मदद से ऑब्जेक्ट्स वगैरह को मूव कर सकता है और छोटे मोटे ऑब्जेक्ट्स नहीं बड़े बड़े ऑब्जेक्ट्स मूव करता है। स्पेशली अगर कुछ उस पर अटैक आया है तो उससे डॉज कर लेता है। अब एक और स्किल है जिनवू के पास जो कि इससे भी ज्यादा ओपी मैं मानता हूं, और उसका नाम है ड्रैगन्स फियर। बेसिकली यहाँ जिनवू जब अपनी आत्मा से चिल्लाएगा तो जो कोई भी उसकी चीख को सुनेगा वो डर से कांप उठेगा, एकदम पैनिक स्टेट में चला जाएगा। मतलब लिटरली लोग डर से हिल नहीं पाते। लेकिन यहाँ एक छोटा सा कैच है। कैच ये है कि ये वाली एबिलिटी उस पे ही काम करती है जो कि इन जनरल जिनवू से वीक होंगे। स्ट्रैंगर ओपोनेंट्स को घंटा फर्क नहीं पड़ता। Now finally मैं आपको जिनवू की वो पावर बताऊंगा जिसके लिए आप वीडियो में शुरू से अंत तक बने हुए हो, और इस पावर का नाम है शैडो एक्सट्रैक्शन। शैडो एक्सट्रैक्शन की मदद से जिनवू किसी भी मरे हुए ओपोनेंट को अराइज कह के वापस जिंदा कर देता है, मतलब उसके शैडो को निकाल लेता है। और ऐसा करने से ना सिर्फ वो शैडो जिनवू का वफादार बन जाएगा, बल्कि उसकी शैडो आर्मी का एक हिस्सा बन जाएगा। अब शैडो एक्सट्रैक्शन मोनार्क्स, रूलर्स या फिर एब्सोल्यूट बीइंग पे काम नहीं करते, क्योंकि उनका शरीर हम मॉर्टल्स जैसा नहीं है। वैसे जब तक जिनवू को शैडो मोनार्क की फुल पावर्स नहीं मिली थी, तब तक जिनवू के शैडो एक्सट्रैक्शन पे कुछ लिमिट्स थी, लाइक वो तीन बार ही शैडो एक्सट्रैक्शन ट्राई कर सकता है, और अगर तीन अटेम्प्ट में शैडो एक्सट्रैक्ट नहीं हुआ तो वो शैडो हमेशा के लिए खो जाएगा। इसके अलावा अगर किसी मॉन्स्टर को मरे काफी वक्त हो गया है तो उसके शैडो को भी आप एक्सट्रैक्ट नहीं कर पाएंगे। देन इन जनरल जिनवू अपने से बहुत ज्यादा स्ट्रैंग ओपोनेंट का शैडो एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकता। अब इन शैडोज की मदद से जिनवू कितने भी दूर से अपना प्लेस उनसे स्विच कर सकता है, जिसे हम शैडो एक्सचेंज कहते हैं। इसके अलावा जिनवू अपने शैडो को दूसरे के शैडोज में छिपा सकता है ताकि उस इंसान पे जिनवू का शैडो स्पाई कर सके। इनफैक्ट जिनवू तो अपने शैडो के सेंसेस तक को फील कर सकता है, मतलब वो सब समझ जाएगा कि शैडो वाली जगह पे क्या हो रहा है। आसपास लिटरली दूसरी जगह की सारी इन्फो कहीं और से ले पाएगा अपना जिनवू। अब अगर बैटल की बात करें तो वहां जिनवू मोनार्क्स डोमेन का इस्तेमाल करके 50% बढ़ा सकता है अपने सारे शैडो के स्ट्रेंथ को। तो ये थी जिनवू की सारी पावर्स एंड एबिलिटीज। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।